हे दोस्तों नमस्कार। आज आप सभी के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यूनिक सा चीज़, किस तरह से हम बहुत सारे कपड़े को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं अपने लोहे के बक्सा में, जो कि हमारे पास अक्सर रहते हैं और हम उसको सही से ऑर्गेनाइज करके नहीं रख पाते हैं। सारे कपड़े इधर उधर फैले रहते हैं। तो हमारे पास ये देखो, ये इस तरह से लोहे का बॉक्स है जो कि अंदर से बिल्कुल न्यू है, बाहर से थोड़ा सा पुराना हो गया है। फिलहाल मैं इसको करूँगी पेंट, लेकिन आज अभी नहीं करने वाली हूँ। आज सिर्फ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि किस तरह से मैं इसको ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ। तो बस वही करने वाली हूँ। तो उसके लिए आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा और पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ शेयर भी कीजिएगा और न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ढेर सारा प्यार और सपोर्ट दीजिएगा और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स भी छोड़िएगा। तो यहाँ पे पहले मैं क्या कर रही हूँ, नीचे ना सबसे पहले साफ़ कर ले रही हूँ, क्योंकि थोड़े बहुत कितने भी बंद रहता है ना, लेकिन धूल मिट्टी चले ही जाते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़े से कपड़े को गीला करके हल्का सा गीला करी हूँ, ज़्यादा नहीं करना है मुझे। तो करने के बाद मैं एक बार अच्छे से इसको पोंछ लेती हूँ, साफ़ कर लेती हूँ। तो उसके बाद फिर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो फिलहाल नीचे का तो क्लीन हो गया है, थोड़ा सा ऊपर भी कर लेते हैं। तो इस तरह से कर लेंगे सफाई। तो फाइनली ऊपर नीचे की हो गई है अच्छे से सफाई। और उसके बाद मैं नीचे बिछा दूंगी पेपर। तो आप चाहो तो कपड़े भी बिछा सकते हैं, बट पेपर बिछाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे पेपर को हम क्या करेंगे, फाड़ेंगे नहीं या मोड़ के नहीं बिछाएंगे, इस तरह से बीच से खोलते हुए हम फैला देंगे। तो यहाँ पे मैंने बीच से खोल लिया हुआ है और इस तरह से फैलाएंगे तो क्या रहेगा ना कि हमारा साइड साइड का जो है वो भी कवर हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, कपड़े जो है हमारे कपड़े में मुरझा वगैरह नहीं लगेगा, नहीं तो जंक लग जाता है, वैसे कपड़े में जंक लग जाता है, लोहे का रहता है। तो यहाँ पे फ़िलहाल जंक लगने की कोई भी टेंशन नहीं है। बॉक्स जो है अभी नया ही है। तो आप लोग देख सकते हैं साइड साइड भी पेपर लग गया है। तो इससे क्या होगा, कपड़ा रखने में आसानी होगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने पेपर को बिछा लिया हुआ है। इस तरह से अगर आपके पास बॉक्स हैं तो आप भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रखूँगी साड़ी। तो साड़ी रखने के लिए मैं क्या करूँगी, अपना साड़ी, पेटीकोट एंड ब्लाउज तीनों को एक ही साथ मैं करके रखूँगी। तो यहाँ पे मैं कर ली हूँ। चलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से मैं रखने वाली हूँ। तो मैंने साड़ी को कर लिया हुआ है फोल्ड, उसके साथ मैंने ब्लाउज लगा दिया हुआ है और जो है पेटीकोट भी। तो पहले मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, मैं तो फोल्ड करके रखी थी लेकिन दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे खोल दिया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले नीचे रखूँगी साड़ी, उसके बाद रखूँगी ब्लाउज। ब्लाउज रखने के बाद मैं उसी में लगा दूँगी पेटीकोट।
और लगाने के बाद ना इसको मैं इस तरह से नहीं रखने वाली हूँ। इस तरह से रखूँगी तो अगर मुझे कपड़े बाद में निकालना होगा तो पूरा कपड़ा ऊपर का निकालना पड़ेगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद ये देखिए, अगर आप साड़ी पकड़ के खींचेंगे तो आपका दोनों साथ में आ जाएगा, ब्लाउज भी पेटीकोट भी। तो इस तरह से हम सारे कपड़े यहाँ पे रख देंगे। जितने भी साड़ी ब्लाउज हैं सबको सेट लगा करके रख देंगे आसानी से। तो अगर आपके पास इस तरह के बॉक्स है तो आप इस तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं सारे कपड़े को, ढेर सारा कपड़ा इसमें आ जाएगा। तो चलिए रख लेते हैं। तो इस तरह से हम साड़ी फोल्ड करते जाएंगे और फटाफट रखते जाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है और बहुत अच्छे से सारी साड़ी हमारी आ रही हैं। बिल्कुल भी आप निकालने लगेंगे तो आपको टेंशन नहीं रहेगा, आप इस तरह से अपनी साड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। और सब में मैंने ब्लाउज एंड पेटीकोट लगा दिया हुआ है। तो फाइनली मैंने यहाँ पे साड़ी रख दिया हुआ है और इधर जो स्पेस बचा हुआ है इसमें आप पेटीकोट वगैरह या छोटे मोटे कपड़े रखना चाहो तो रख सकते हैं, और अगर आप साड़ी भी रखना चाहो तो रख सकते हैं। फ़िलहाल मैं साड़ी पूरा नहीं रख रही हूँ। यहाँ पे जो मतलब सूट वगैरह थे डेली के तो वो सब था, छोटा छोटा कपड़ा, तो बस मैं उसको भी रख दे रही हूँ और पेटीकोट भी रख दे रही हूँ। तो इस तरह से आप छोटे छोटे कपड़े भी रख देंगे या साड़ी वगैरह कुछ भी रखेंगे तो आपका जो है पूरा बॉक्स ऑर्गेनाइज रहेगा। ढेर सारा कपड़ा आ सकता है। अभी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इसमें स्पेस बचा हुआ है, तो इसमें मैं और भी रख दूँगी साड़ियाँ, जो बचा हुआ है उसमें मैं साड़ियाँ भर दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ढेर सारी अपनी साड़ियाँ रख दिया हुआ है, फिर भी इसमें काफ़ी ज़्यादा जगह है, अगर आप रखना चाहो तो आसानी से रख सकते हो। फिलहाल मैं कर दे रही हूँ बंद और देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। हमारे सारे कपड़े जो है ऑर्गेनाइज हो गए हैं, तो इसके ऊपर हम कवर कर देंगे। फ़िलहाल तो मैं ऐसे ही कपड़ा जो है ब्लाउज पीस मेरा एक पुराना बचा हुआ था, मैं ऐसे ही इसको ढक दे रही हूँ, नहीं तो आप चाहो तो इस पर कवर भी बना सकते हो। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं प्यारा सा कवर इस पर का बनाऊँगी तो आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी। I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास इस तरह से बॉक्स पड़े हुए हैं तो आप भी ऑर्गेनाइज कीजिए और इस तरह वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.